2021 में वांडा विजन के साथ Marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स यानी कि MCU का Phase 4 शुरू हुआ और अगले दो सालों में इस पूरे Phase 4 में आए मूवीज और टीवी शो ने MCU की पूरी इज्जत मिट्टी में मिला दी। Eternals, Thor Love and Thunder, Doctor Strange Multiverse of Madness, ऐसे सभी मूवीज की रेटिंग क्रिटिकली एकदम गंदी रही थी और हमेशा बिलियन डॉलर्स के आसपास कमाने वाले ये सभी MCU फिल्म्स का box office परफॉर्मेंस भी काफी बिलो एक्सपेक्टेशन रहा। एवेंजर्स एंड गेम के बाद में Marvel या कहूँ डिज्नी ने अच्छे टीवी शोज और मूवीज को बनाना छोड़ ही दिया, बट उसके जगह पर उन्होंने एकदम फालतू में पॉलिटिकल ज्ञान देना शुरू कर दिया।
The terrorists only set us back a bit.
You have to stop calling them terrorists.
MCU के प्रोड्यूसर्स का ज्यादा फोकस रिप्रेजेंटेशन पे था but not on story telling.
Feel represented.
Represented.
Represent.
Represent.
Representation.
Represented. They're representing.
Representation. Representation. Representation.
Representation. Representations. Represent. Represent.
This representation.
Exciting, right?
I mean.
And then of course MCU का Phase 4 मतलब टोटली m she u बन गया। You ask how? Let me tell you. तो MCU के पहले तीन फेजेस के बाद में MCU में Tony Stark, Captain America, Black Widow ऐसे कुछ कैरेक्टर्स का स्टोरी आर्क खत्म हो गया था और अभी MCU को आगे बढ़ना है तो उन्हें नए-नए सुपर हीरो कैरेक्टर्स और विलन्स को इंट्रोड्यूस करना था। पहले तीन फेजेस में हमने थोड़ा ज्यादा मेल superheroes को देखा था, तो थोड़ा सा फीमेल रिप्रेजेंटेशन superheroes के मामले में कम है ये जरूर था। कॉमिक्स में भी कई सारे बहुत ही बढ़िया फीमेल superheroes है जिनको प्रॉपरली अच्छे से रिप्रेजेंटेशन मूवीज में मिलना जरूरी जरूर था। यहाँ पे I totally agree with Marvel कि उन्होंने फीमेल रिप्रेजेंटेशन लाने के लिए कुछ अच्छे डिसीजंस लिए जरूर, बट इन फीमेल कैरेक्टर्स को जिस तरीके से इस Phase 4 में प्रेजेंट किया गया वो सरासर नॉनसेंसिकल और एकदम स्टूपिड रहा था।
I am the Black Panther and I'm here for retribution.
सबसे पहले हम वांडा विजन शो का अगर एग्जांपल लेते हैं तो इस शो की शुरुआत काफी अच्छी रही थी। इस शो के शुरुआती यही कुछ दो तीन एपिसोड्स में ऐसा इंडिकेट किया जा रहा था कि वांडा अभी थोड़ी सी विलन बनने लगी है क्योंकि उसके साथ में उसके लाइफ में काफी ट्रेजेडीज हुई। तो पहले दो तीन एपिसोड में यहां तक चीजें ठीक थी, बट अचानक से आउट ऑफ नोवेयर वांडा को एकदम हीरो बना दिया। हमें इस शो में पता चलता है कि वांडा ने अपने एकदम दुख में, अपने एकदम सैड स्टेट में एक पूरे टाउन को एक तरीके से माइंड स्लेव बना के उन सभी 200-300 लोगों को उसके आपे में, उसके कंट्रोल में उसने रखा था।
You've taken an entire town hostage.
Well, I'm not the one with the guns, Director.
वांडा यहाँ पे पूछ रही है ये सब मेरे ऊपर क्यों गन्स पॉइंट कर रहे हैं? अरे मैडम, आपने 400 लोगों के टाउन को वहां पे माइंड स्लेव करके रखा है, इसीलिए वहां पे यूएस मिलिट्री आई है। But for some reason MCU के राइटर्स कहना चाहते हैं कि इधर Wanda is the one who is victim, but US military वाले जो है वो बहुत कमीने लोग हैं। अरे भाई, ये जो बंदा यहाँ पे है वो तो पूरे उस टाउन के लोगों को बचाने के लिए आया है, तो इसमें वांडा कैसे हीरो हो सकती है? तो यहाँ पे ये जो एक total tone of the scene दिखाया था कि वांडा इज समहाउ विक्टिम और वो जो लोग हैं वो यूएस आर्मी वाले जो है वो विलन से, दैट वाज टोटल बकवास। तो ऐसे एकदम पूरे टाउन को माइंड स्लेव बनाया रहता है वांडा ने, और इसी में और एक नया कैरेक्टर इस शो में इंट्रोड्यूस होता है, और उसने तो वांडा को लेके एक ऐसा डायलॉग मारा, वो नॉनसेंसिकल चीज का हद पार करने वाला डायलॉग था।
They'll never know what you sacrificed for them.
What? Bro, what are you talking about, man?
Then इसके बाद में हम अगर डॉक्टर स्ट्रेंज के सेकंड पार्ट में देखते हैं तो वहां पर अचानक से वांडा एकदम विलन बन जाती है, बट अगेन वो ऑब्वियसली एकदम डायरेक्ट विलन नहीं है। उस विलन वाले चीज को ऐसा दिखाया है कि मानो वांडा के दिल में एक माँ का प्यार था, इसीलिए वो अपने बच्चों के लिए हजारों लोगों को मारने के लिए निकली, और वो सब कुछ सही है, वो अभी भी अच्छी है क्योंकि उसमें एक माँ का प्यार है। एनीवेज, सबसे पहले तो लोकी के शो में एक कोई तो लेडी लोकी आती है और अपना असली लोकी मतलब उस लेडी लोकी का एक इमोशनल सपोर्ट बन के घूमता है। Then there was Hawkeye. उस शो में क्लिफ बार्टन का हॉकाई तो एकदम साइडलाइन किया गया था, उसमें मेन कैरेक्टर तो केट बिशप थी, वही कैरेक्टर एक तरीके से उस पूरे शो की स्टोरी को आगे बढ़ाता है। And then there was Thor love and thunder.
First off, the name is Mighty Thor.
तो अभी ये थॉर अपने विलन को बताएगी कि मुझे माइटी थॉर करके बुलाओ। वाह। Then there was Black Panther की मूवी। इसमें भी हमें अचानक से लेडी ब्लैक पैंथर देखने मिलती है, और ये पूरा का पूरा जो सेकंड ब्लैक पैंथर का मूवी था उसमें ऑलमोस्ट 90% ऑफ द कैरेक्टर्स विमेन दिखाए थे। इसी ब्लैक पैंथर 2 में हम और एक कैरेक्टर को मिलते हैं रीरी विलियम्स, जो कि एक तरह से टोनी स्टार्क का रिप्लेसमेंट है, और ये बंदी एकदम बचपन से ही जीनियस है।
Wakanda.
तो हमने जब आयरन मैन के मूवी में टोनी स्टार्क को देखा था तो हमने देखा कि कैसे उसमें फ्लॉज है, बट देन वो अपने सभी इंपॉर्टेंट फ्लॉज को कॉन्कर करता है और मौत के मुंह से एकदम अच्छी तरीके से बाहर निकला, और वो आगे चल के एक लेजेंड बना जिसने दुनिया को चेंज करने की कोशिश की। तो ये थी उसकी एक story line from a flawed character to a good character, a great character जो एक मिसाल बने। बट यहां पर रीरी विलियम्स मतलब क्या है?
वो तो आते ही एकदम सुपर जीनियस, सुपर टैलेंटेड, एकदम बढ़िया, बहुत ही जबरदस्त लड़की है। उसमें तो कुछ भी फ्लॉज नहीं है। वो जैसे ही आयरन मैन का सूट पहनती है तो उसे एकदम अच्छी तरीके से सब जगह पे उड़ना आता है। बट आयरन मैन मूवी में हमने देखा था कि वैसे उड़ना इवन टोनी स्टार्क के लिए एक झटके में डिफिकल्ट हो गया था। तो बेसिकली यहाँ पर इस रीरी विलियम्स कैरेक्टर की कोई भी ऐसी कैरेक्टर जर्नी हमें देखने ही नहीं मिलती। She is just brilliant.
I like her.
So यहाँ पे ये ओको ये कैरेक्टर कहती है, ओ आई लाइक हर, तो उसको लाइक है मतलब अभी हम पूरे ऑडियंस को भी वो लाइक करनी चाहिए। ऐसा सब नॉनसेंसिकल स्क्रीन प्ले यहाँ पे लिखा था। फिर Phase 4 में फीमेल superheroes की पावर लेवल कुछ अलग ही लेवल पे एकदम इलॉजिकल तरीके से दिखाई है। अभी अकॉर्डिंग टू मी इस ब्लैक विडो में ऐसे कुछ सुपर पावर्स नहीं है कि उसे कोई अगर मारता है तो उसे दर्द नहीं होगा। बट ब्लैक विडो मूवी में नताशा एकदम ऊपर से यही कुछ 300-400 फीट के ऊपर से नीचे गिरती है, बट उसे कुछ भी नहीं होता। फिर एटर्नल्स के मूवी में ये जो सरसी करके कैरेक्टर थी वो एक ह्यूज एटर्नल को अपने पावर से सीधा कुछ मार्बल के पत्थर में वगैरह चेंज कर देती है, because she is the most powerful eternal. उस सरसी की पावर्स एग्जैक्टली क्या था पता नहीं, बट हमें इतना बताया था कि ये जो भी सेलेस्टियल्स थे उन्होंने ही इन एटर्नल्स को बनाया, उन सेलेस्टियल्स ने ही इन एटर्नल्स को पावर्स दी, बट जिसने पावर दी उस बंदे को ही ये बंदी सरसी मार रही है। ये लॉजिक तो मुझे भी नहीं समझा कि इस सरसी एटर्नल में इतनी पावर कहां से आई। अगर आपको पता है तो लेट मी नो। अगर हम यहां पर अभी super op powerful female characters की बात कर रहे हैं तो वांडा कैसे पीछे रहेगी?
Wanda, Black Bolt could destroy you with one whisper from his mouth.
What mouth?
इस सीन का मुझे सही में लॉजिक नहीं समझता। तो वांडा बस अपनी कुछ आंखें वगैरह घुमाकर उस ब्लैक बोल्ट का जुबान ऐसे सील कर सकती है, तो उसके पावर्स की लिमिट क्या है? वो बस कुछ भी ऐसे देखती है तो किसको भी कहीं पे भी उड़ा सकती है। आई मीन जस्ट सोचिए, व्हाट इज स्टॉपिंग हर? अगर वो ऐसे ही फिजिकल मैटर को सब जगह पर बदल सकती है तो यहां पर वो क्यों लड़ रही है? यहां पर भी तुम अपना फेस इधर उधर ऐसे कर देना और फाइट तुम जीत जाओगी। इसके बाद में और एक फीमेल कैरेक्टर थी अमेरिका चावेज, उसके अंदर तो पावर्स ठूस ठूस के भरी है एंड she is एकदम ऑप। डॉक्टर स्ट्रेंज के सेकंड पार्ट में मेन कैरेक्टर डॉक्टर स्ट्रेंज नहीं था, it was America Chavez and that Wanda. Doctor Strange Multiverse of Madness में Doctor Strange villain Scarlet Witch को नहीं हराता, but it was America Chavez जो एक्चुअली विलन वांडा को हराती है। सो, अब तक तो हमने देखा कि MCU के Phase 4 में कुछ अलग-अलग फीमेल superheroes को थोड़ा अजीब तरीके से इंट्रोड्यूस किया गया था, बट कुछ-कुछ एकदम अजीबो-गरीब तरीके से इंट्रोड्यूस किए गए हुए फीमेल विलन्स भी थे, बट वो एग्जैक्टली विलन्स कभी होते ही नहीं है। तो हॉकाई के शो में हमें काफी टाइम तक ऐसा लगता है कि केट बिशप की मॉम इस शो की विलन है, बट देन ऑब्वियसली एंड में वो चेंज होता है और विलन निकलता है किंग पिन। देन फिर हमें ब्लैक विडो के मूवी में विलन दिखाई दिया टास्क मास्टर। ये टास्क मास्टर का कैरेक्टर पूरा टाइम कॉमिक्स में एक्चुअली एक मेल कैरेक्टर रहा था, बट इस मूवी में ये कैरेक्टर एक फीमेल, एक लड़की निकली थी। ये ऑब्वियसली विलन तो है ही नहीं, उसे कोई तो एक दूसरा आदमी कंट्रोल करता रहता है। That is the villain of this movie Dreykov. Then वैसे ही Falcon and the Winter Soldier में कार्ली नाम की जो कैरेक्टर थी वो लिटरली एक टेररिस्ट थी, उसने कुछ लोगों को बॉम्ब ब्लास्ट में मार दिया था, बट अकॉर्डिंग टू फैल्कन वो बिल्कुल भी विलन नहीं है, वो बस थोड़ी सी एक भटकी हुई सी चाइल्ड थी और सीनेटर को थोड़ा अच्छे से काम करना चाहिए ताकि ऐसे कुछ कैरेक्टर्स और भटक ना जाए। तो इसमें उस सीनेटर की गलती थी, ऐसा अपने फैल्कन या कहूँ अपने नए कैप्टन अमेरिका को लगता है।
You have to stop calling them terrorists.
You've got to do better, Senator. You've got to step up.
तो ऐसे ही फीमेल रिप्रेजेंटेशन के नाम पर एकदम ही वाहियात तरीके से स्टोरीज लिखना और कैरेक्टर्स को एकदम बुरी तरीके से डेवलप करना, ये इस MCU के Phase 4 का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट रहा था और वो सभी चीजें क्रिटिक्स और फैंस को बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। इसी के साथ साथ MCU Phase 4 के सभी मूवीज का ह्यूमर एकदम ही स्टूपिड और क्रिंज रहा था। थॉर लव एंड थंडर में लिटरली दो बकरे लिए गए हैं और वो कुछ अजीबोगरीब आवाज निकालते हैं।
Oh, look at that. Those things are beautiful.
ये कौन सा फनी सीन है यार, ये तो स्टुपिडिटी है। तो दोस्तों यही कुछ रीजंस रहे थे जिसके वजह से MCU का Phase 4 का जो भी मूवीज और शोज रहे थे वो थोड़े से क्रिटिकली फ्लॉप रहे थे और इवन box office पे भी ज़्यादा वो कुछ एकदम धमाल कर नहीं पाए। सब लोगों को कुछ ना कुछ इसमें इश्यूज लगे ही थे। अभी मैंने जितने कोर इश्यूज थे, इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम जो मुझे लगे थे, वो सब मैंने इसमें इंक्लूड किए, इस वीडियो में मैंने दिखाया आपको। इसके साथ साथ और भी कई सारे इश्यूज अभी शुरू ही है MCU के साथ में। अगर आपने नोटिस किया होगा तो मैंने she Hulk को ज़्यादा इस वीडियो में इंक्लूड नहीं किया क्योंकि वो इतना वाहियात शो था कि उसके लिए तो मुझे और एक अलग से वीडियो बनाना पड़ेगा उसको क्रिटिसाइज करने के लिए। अभी ऐसा नहीं है कि सभी शोज और मूवीज एकदम बर्बाद रहे थे। मूवीज में अगर हम बात करते हैं तो Spiderman No Way Home, Guardians 3, और इवन कुछ हद तक शैंगची थोड़े से डिसेंट मूवी थे। और अगर टीवी सीरीज की बात करते हैं तो first season of Loki and खास करके व्हाट इफ, ये कुछ चीज़ें मुझे Phase 4 में से काफ़ी अच्छी लगी थी। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching. अगर ये वीडियो पसंद आया तो ज़रूर लाइक कीजिए, और अगर आपके कुछ थॉट्स है MCU Phase 4 को लेके, और अगर आप चाहते हो ऐसे ही कुछ और रिव्यू वीडियोस में बनाते रहूँ तो let me know in the comments. So again thanks for watching, I will see you all in the next one.